आज यानी कि 26 जुलाई को मिलाकर पार्लियामेंट के मॉनसून सत्र की सिर्फ 13 बैठकें यानी 13 वर्किंग डेज ही बाकी हैं। आज ही Opposition पार्टीज ने Lok Sabha में सरकार के खिलाफ No Confidence Motion मूव किया है। ये सिलसिला दरअसल 20 जुलाई को शुरू हुआ। Manipur से एक दर्दनाक वीडियो के आने के एक दिन बाद Opposition पार्टीज पार्लियामेंट में पहले ही दिन से प्रधानमंत्री से Manipur हिंसा पे एक स्टेटमेंट और डिस्कशन की डिमांड कर रहे हैं। पर सरकार का कहना है कि होम मिनिस्टर ही स्टेटमेंट देंगे और वही पार्लियामेंट में डिस्कशन में हिस्सा लेंगे। इसका मतलब है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi दोनों चीज़ों को करने के लिए तैयार नहीं हैं, ना स्टेटमेंट ना डिस्कशन। तभी से पार्लियामेंट में, Rajya Sabha में खासकर हंगामा है, डिसरप्शन है। दूसरी बात है कि Opposition और सरकार में मतभेद है कि कौन से रूल के तहत Manipur पे डिस्कशन होगा। इन दोनों रूल्स के बारे में, उनके अलग-अलग असर के बारे में आज की न्यूज़ क्लिक की ये चर्चा है। इसमें हमें यह भी समझना होगा कि आखिर Opposition प्रधानमंत्री से क्यों डिमांड कर रही है कि उन्हीं को स्टेटमेंट देना होगा Manipur पे। आइए बात करते हैं वरिष्ठ पत्रकार Paranjoy Guha Thakurta से। परंजॉय, ये बताइए कि No Confidence Motion का क्या असर पड़ेगा सरकार पे?
विरोधी दल का उम्मीद है कि प्रधानमंत्री संसद का बाहर 36 सेकंड उन्होंने कहा, उनका कथन, उन्होंने कहा ये जो Manipur में जो घटना हुई है ये, और ये भी Manipur के जितने सारे जो घटना होने का ढाई महीना बाद उन्होंने कहा हाँ ये अत्यंत शर्मनाक है, लज्जाजनक है, बस और कुछ नहीं कहा।
जी।
संसद के अंदर विस्तार से उन्होंने बात नहीं किया। तो जो विरोधी दल है, जो जो गठबंधन को आज हम INDIA नाम करके बोलते हैं, Indian National Development Inclusive Alliance, 26 राजनीतिक दल है, उनका उम्मीद है कि अगर एक No Confidence Motion है वो हार जाएँगे।
जी।
ये तो सब जानते हैं कि Lok Sabha में, Rajya Sabha में उनका बहुमत नहीं है, सब लोग जानते हैं। मगर अगर एक No Confidence Motion या एक अविश्वास प्रस्ताव आता है, उम्मीद है कि सिर्फ गृह मंत्री Amit Shah नहीं, प्रधानमंत्री को कुछ कहना पड़ेगा। इस उम्मीद से मैं समझता हूं एक रणनीति अच्छा है, क्योंकि आपने अभी अभी जो कहा, जो Lok Sabha का अध्यक्ष, Rajya Sabha का हमारा जो वहां का जग, जगदीप धनखड़ जी, ओम बिरला जी, उन्होंने एक सौ छिहत्तर रूल 176 में बातचीत, आलोचना, डिस्कशन सब करने के लिए तैयार था, मगर विरोधी दल माना नहीं।
जी।
क्यों? इसका कारण ये है कि ये जो रूल 176 है, 176 में ढाई घंटा से ज्यादा आपका बातचीत नहीं होगा, आपका चर्चा नहीं होगा।
पर जो लोग ये सोचेंगे कि ढाई घंटे तो बहुत लंबा अरसा है।
नहीं, मगर इतने राजनीतिक दल है, सब लोग कुछ बात करना चाहते हैं। हर हर जो जो हमारे जो जो एमपीज है Rajya Sabha में, Lok Sabha में, दो दो मिनट तीन मिनट से ज़्यादा बात करने चाहते हैं। कोई कहेंगे कि हम पाँच मिनट बात करने चाहते हैं, सात मिनट बात करने चाहते हैं, दस मिनट बात।
जी।
तो विरोधी दल कह रहे कि रूल 267, दो सौ सड़सठ में अगर ये चर्चा होता है तो ये जो रूल है इसमें प्रधानमंत्री को उनका एक कथन, उनका एक विवरण अनिवार्य है। सुओ मोटो यानी कि स्वप्रेरणा देना ही पड़ता है।
अच्छा।
और उसके ऊपर पहले प्रधानमंत्री का कथन आता है, उसके बाद उसके ऊपर चर्चा चलेगा और फिर प्रधानमंत्री जवाब देते हैं। तो ये सरकार माना नहीं। तो इसीलिए हम देखा किस तरह से आज विरोधी दल उनका रणनीति बदल के बोला कि No Confidence Motion, एक अविश्वास प्रस्ताव करे। अभी हमारे ओम बिरला जी के ऊपर निर्भर कर रहे, जगदीप धनखड़ जी के ऊपर निर्भर कर रहे। देखिए 20 जुलाई ये मानसून का जो सत्र शुरू हुए थे, अभी तक दोनों हाउस Rajya Sabha Lok Sabha ठीक तरह चला नहीं, थोड़ी देर के लिए चला फिर सब कुछ बंद हो गया।
जी। जी।
तेरह दिन बाकी है, दस दिन जो जो ये जो प्रस्ताव है, जो No Confidence Motion है, Lok Sabha का जो स्पीकर है, Rajya Sabha का जो जो चेयरमैन है, इनका दस दिन समय है, दस दिन तक समय है, तेरह दिन ही बाकी है। मैं समझता हूं, देखिए आज जो घटना हुई है, हर भारतीय नागरिक के लिए जो Manipur में जो घटना हुई है, जैसे हमने वीडियोस देखा जिसके बारे में आपने जिक्र किया, हर नागरिक को आज सिर्फ महिला नहीं, हर नागरिक को आज सिर झुका के कहना पड़ेगा, ये अत्यंत शर्मनाक, अत्यंत लज्जाजनक, ये पूरा देश का छवि पूरा विश्व में खराब कर दिया।
जी।
और ऐसा अपमानपूर्ण ऐसे वीडियोस जब सार्वजनिक हो जाता है, इसके बाद ही ढाई महीने के बाद ही Modi जी बात किया।
जी।
चुनाव के पहले Modi जी कहते थे हम उत्तर पूर्व भारत में एक बहुत बार गए हैं, बाकी भारतवर्ष के जितने प्रधानमंत्री हैं जितने बार नॉर्थ ईस्ट में गए हैं मैं ज़्यादा गया, मगर चुनाव प्रचार के लिए जाते क्या? जब उनका ज़रूरत पड़ता है वो नहीं आ रहे। क्या स्थिति है देखिए, पिछले ढाई महीना में एक डेढ़ सौ, कम से कम डेढ़ सौ लोगों का हत्या किया गया।
जी।
पता नहीं कितना महिला का बलात्कार हुए है। कम से कम पचास हज़ार लोग अपने देश में, अपने राज्य में रेफ्यूजी शरणार्थी बन गए।
जी।
तीन हज़ार से ज़्यादा हथियार लूट किया गया।
जी।
ऐसा स्थिति भारतवर्ष में हमने नहीं देखा। पता नहीं कितने दशक में हमने ऐसे नहीं देखा। और प्रधानमंत्री वही आधा मिनट बात करने के बाद एकदम खामोश।
आपको क्या लगता है कि जो रूल्स पे डिस्कशन हो रहा है वो सिर्फ इसलिए हो रहा है कि प्रधानमंत्री डिस्कशन में आए और दूसरी तरफ जो भी रूल का डिस्कशन है रूलिंग पार्टी की तरफ से, ट्रेजरी बेंच की तरफ से, वो इसलिए कि प्रधानमंत्री ना आए डिस्कशन के लिए?
बिल्कुल ठीक कहा।
तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री इशू बन जा रहे हैं और Manipur का जो क्राइसिस है वो पीछे हट जा रहा है। क्या Opposition को भी एक नई रणनीति बनानी पड़ेगी?
हाँ बिल्कुल यही नई रणनीति है, नो कॉन्फिडेंस। आज जो दक्षिणपंथी पत्रकार है, दक्षिणपंथी मीडिया चैनल है, वो दिखा रहे पाँच साल पहले Narendra Modi जी क्या कहा कि आप पाँच पाँच साल के बाद ऐसे एक और No Confidence Motion, एक और अविश्वास प्रस्ताव लाएँगे, और वो जब वही हालत हुई थी पाँच साल पहले, वही हालत मान लिया। आपके पास बहुमत है, Lok Sabha में है, आपका Rajya Sabha में भी है, हाँ आपका सहयोगी दल लेके आपके पास है।
जी। जी।
बात यह नहीं है कि इसका बहुमत है या नहीं है। आप लोगों को बात सुनने के लिए, विरोधी दल का बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। आप देखिए जो विरोधी दल का नेता जो है, leader of the opposition Rajya Sabha में मल्लिकार्जुन खड़गे जी, जो Congress पार्टी का अध्यक्ष है, आप उनका माइक बंद कर दिया।
खड़गे।
वो बात कर रहे थे, उनका माइक्रोफोन आपने बंद दिया।
जी।
फिर उन्होंने कहा कि उनका आत्मसम्मान में ऐसे आग, आपने क्या क्या you have no respect, he said you are challenging my self respect.
आहत किया है।
ऐसा मैं कहता हूं करना उचित नहीं है। देखिए मैं समझता हूं एक तरह से जब लोग अहंकारी हो जाते हैं ना, एकदम बेवकूफ़ी कर उनका। मैं मैं बताता हूं, आज प्रधानमंत्री Narendra Modi को कौन रोक रहा है? बीरेन्द्र सिंह, बीरेन्द्र सिंह Manipur का मुख्यमंत्री को बताना कि तुम इस्तीफा दे दो, क्या होगा? उसका राजनीतिक नुकसान होगा।
जी।
हाँ, उत्तर पूर्व भारत में एक छोटा सा राज्य में आज कौन प्रधानमंत्री को कहा कि आप विस्तार से बात कीजिए Manipur के बारे में, ठीक है, जो गृह मंत्रालय का जो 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 स्टेटमेंट है, जो कथन है, वही पढ़ के सुनाइए, विरोधी दल संतुष्ट नहीं होगा, मगर आप इतना तो कीजिए। आप संसद का बाहर 36 सेकंड के लिए बात करने के लिए तैयार है और वो भी आप घुमा के फिरा के उसमें राजनीति ले आते हैं।
जी।
आपके लोग कह रहे हैं कि हाँ हम सिर्फ Manipur के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बंगाल के बारे में बात करेंगे, हम राजस्थान के बारे में बात करेंगे, छत्तीसगढ़ के बारे में बात करें। एक तरह से बेवकूफ़ी मैं समझता हूँ और, और इतना अहंकार मैं समझता हूँ हमारे प्रधानमंत्री, हमारा माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को होना नहीं चाहिए।
एक और चीज़ है कि ये केवल Opposition पार्टीज़ की डिमांड नहीं है, ये तो Manipur के लोगों की डिमांड पिछले दो ढाई महीनों से है कि भाई प्रधानमंत्री आए, Manipur में इंटरवीन करें, किसी तरह से सेंट्रल रूल लगाया जाए। अलग अलग तरह की डिमांड्स आई हैं कि प्रधानमंत्री और सेंटर इंटरवीन करें।
बिल्कुल ठीक है ये, और आपने बिल्कुल ठीक कहा, सिर्फ विरोधी दल नहीं, मैं समझता हूँ भारतवर्ष के जो 140 करोड़ नागरिक है इसके एक बहुत बड़ा हिस्सा आज अत्यंत दुखी है। जो घटना हुई है Manipur में सबके लिए शर्मानक है, आपका लज्जा जनक जनक है। आज भूतपूर्व हमारे जो वित्त मंत्री Chidambaram बोला कि 20 जुलाई से आज तक एक भी सवाल Manipur के ऊपर Rajya Sabha Lok Sabha में नहीं आया। अब आप क्या करने चाहते हैं? एक तरह से सब लोग का मुंह बंद करने चाहते हैं। मैं समझता हूं ये एक तरह से शॉर्ट साइटेड इज मायोपिया। आप नहीं समझ रहे महिलाओं के मन में क्या जा रहा है आज। तो मेरा कहना है ये प्रधानमंत्री को करना नहीं चाहिए और अभी भी उनके पास समय है, अभी भी वो बात करनी चाहते हैं।
जी, तेरह वर्किंग डेज।
इस इस इतन, यहां तक क्यों पहुंचना है? रात भर विरोधी दल का लोग आ, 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 गांधी जी का मूर्ति के सामने रात भर सोया है।
जी।
आम आदमी पार्टी का आ, आ, संजय सिंह जब Rajya Sabha का वेल में आया, उसको आपने पूरा सत्र के लिए आपने उसको सस्पेंड कर दिया।
संजय सिंह। जी।
मैं तो बहुत साल से बहुत पार्लियामेंट सेशन दिया, ये तो कब बहुत होता है कि विरोधी दल के लोग किसी कारण में दुखी है तो वेल में चले जाते हैं। इस तरह से आप व्यवहार कर रहे हैं। और मैं समझता हूं सिर्फ प्रधानमंत्री का छवि नहीं, आज जिस तरह से हमारे संसद के दो Rajya Sabha Lok Sabha चल रहे हैं, ओम बिरला जी, जगदीप धनखड़ जी का छवि उज्जवल नहीं हुआ।
Paranjoy, अगर ये अगर ये जो प्रस्ताव है ये सक्सीड नहीं करेगा, ये फेल करेगा, तो इसमें
ये तो फील करेगा। हम आज कह रहे हैं, आज कल आए या दस दिन के बाद भी आए, हम सब जानते हैं नंबर क्या है।
जी।
हम जानते हैं Lok Sabha में भारतीय जनता पार्टी का 303 है, एनडीए के पास 340 के आसपास है, हम जानते हैं।
जी। जी।
और Rajya Sabha में भी बहुत सारे ऐसे स्थानीय दल है जो भारतीय जनता पार्टी के बाद चले जाएगा। तो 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 बहुमत का सवाल नहीं उठता है।
जी तो हम्म।
प्रधानमंत्री आप खामोश मत रहिए, आप संसद के अंदर बात कीजिए।
बाकी लोग का बात सुनने के लिए तैयार हो जाइए। विरोधी दल क्या कह रहे हैं, भारतवर्ष का नागरिक क्या कह रहे हैं, सुनने के लिए आप तैयार हो जाइए। इतना अहंकार आपके लिए भी अच्छा नहीं है, देश के लिए भी अच्छा नहीं।
क्या ये ज़रूरी है कि अब प्रधानमंत्री को आना ही पड़ेगा पार्लियामेंट में, कहना पड़ेगा कुछ?
देखिए, कुछ भी हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि अविश्वास प्रस्ताव में सब लोग बात किया और प्रधानमंत्री कुछ नहीं कहा। हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
जी।
समय बताएंगे।
लेकिन इसका असर जो पड़ेगा, जैसे आपने कहा महिलाओं पे ही नहीं पर पूरी देश की जनता जो वीडियो देख चुकी है, जो Manipur के हिंसा के शुरुआती दौर से ही कह रही है कि प्रधानमंत्री को, सेंटर को कुछ करना चाहिए, आपको लगता है उनमें एक डिससेटिस्फैक्शन, एक एंगर, एक गुस्सा आएगा?
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर हमारे जो सत्ते में जो बैठे हैं, हमारे Narendra Modi जी, Amit Shah जी, अगर ये नहीं समझ रहे, मैं समझता हूं उन्हीं का नुकसान होगा। ये समय बताएंगे। चुनाव अभी भी आठ दस महीना बाकी है, क्या होगा चुनाव में हमें मालूम नहीं है, आपको भी मालूम नहीं है। मगर भारतवर्ष का छवि छवि सिर्फ यूरोप में वहां का संसद कुछ कहा है आपको पसंद नहीं आया, आज पूरा विश्व में सारे लोग आज भारतवर्ष के लिए कह रहे हैं, अपने आप को कहते हैं लोकतंत्र का माँ, मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसीज आप कहते हैं, विश्व के सबसे बड़ा लोकतंत्र आप अपने आप को कहते हैं।
जी जी। और ये एक मौका बना है Opposition के लिए भी, INDIA जो अलायंस है उनके लिए भी, कि वो अलग-अलग तरह की स्ट्रैटेजीज अपनाएं, अलग-अलग तरह से सरकार को अपने घेरे में लाने की कोशिश करें। ये भी एक नया चीज़ हमने इसी सेशन में देखा है।
मैं समझता हूं कि जब 26 राजनीतिक दल बेंगलुरु में एक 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 गठबंधन, एक तरह से वो INDIA, इंडियन नेशनल डेवलपमेंट, प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं, वो INDIA का नाम बोल रहे हैं कि हाँ पॉपुलर फ्रंट ऑफ INDIA, मतलब आप आतंकवादी है और आप कुछ कह रहे हैं, INDIA नाम आपको पसंद नहीं है, भारतवर्ष पसंद है, मगर भारत सरकार का इतने कार्यक्रम Modi जी आने के बाद उसमें नाम INDIA है, स्किल INDIA, डिजिटल INDIA, फलाना INDIA, ढिमकाना INDIया, हाँ सब कुछ।
जी। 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 स्टैंड अप INDIA. जी।
तो एक तरह से हम देख रहे हैं ये गठबंधन बनने के बाद इन्होंने इनका आ, थोड़ा इनका एक तरह से नर्वस हो गया मैं समझता हूँ, जो जो आज सत्ते में है। आपका समय है विदेश घूम के आना, अमेरिका जाना, इजिप्ट जाना, फ्रांस जाना, आपका समय मिल रहा है। जो जी ट्वेंटी का जो आ, क्या कहते हैं वहाँ पे जो आ, एक तरह एक उद्घाटन के लिए आप पूजा करने के लिए तैयार है, आप बहुत कुछ कर तैयार है, मगर आप संसद के अंदर जाके Manipur के ऊपर एक स्टेटमेंट देने के लिए तैयार नहीं। मैं समझता हूँ सब लोग समझ रहे हैं क्यों और देखिए अभी समय बताएँगे कब वो करेंगे, कब Modi जी कुछ कहेंगे। और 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 छत्तीस सेकंड से ज़्यादा को उन्होंने क्या कहेंगे या नहीं कहेंगे।
जी Paranjoy, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो ये थी हमारी आज की चर्चा। मुद्दा यह है कि प्रधानमंत्री ने पार्लियामेंट के बाहर तो एक स्टेटमेंट दिया, पर वो सिर्फ Manipur से आए हुए उस वीडियो पे था जो सबको परेशान कर रहा है, जिसमें दो कुकी महिलाओं को परेड किया जा रहा है। तीन मई से जब Manipur में हिंसा शुरू हुई तभी से वहाँ के लोग कहते आ रहे हैं कि प्रधानमंत्री कुछ कहें। तो फिर सवाल उठता है, इसमें इतनी झिझक क्यों? हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।